दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह को लेकर अभी-अभी एक बहुत ही बड़ी और हैरान कर देने वाली न्यूज़ जो है वो पब्लिक के सामने आ रही है और ये जो न्यूज़ दी गई है वो महाराष्ट्र के ही एक बड़े मंत्री के द्वारा दी गई है। आखिरकार ये न्यूज़ क्या है मैं आपको आगे बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। जैसा कि आप सबको पता है कि परमबीर सिंह ने कुछ टाइम पहले अनिल देशमुख के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग केस में कई बड़े आरोप लगाए थे, उनके ऊपर वसूली करने का आरोप लगाया था, जिसके बाद इस केस में ईडी, सीबीआई साथ में ही चंडीवाल कमेटी के द्वारा छानबीन किया जा रहा है। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में अनिल देशमुख को चंडीवाल कमेटी के सामने पेश होना था। दो दिन पहले चंडीवाल कमेटी के सामने अनिल देशमुख जो है पेश हुए और वहां पर उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया, जहां पर सचिन वझे के वकील के द्वारा जब अनिल देशमुख से पूछा गया कि क्या उन्होंने परमबीर सिंह से बात की थी जिस टाइम एंटीलिया कांड हुआ था, एंटीलिया कांड में जो जो बम विस्फोटक पदार्थ जो पाए गए थे और जो रखे गए थे, तो उसको लेकर जो क्वेश्चन पूछे गए सचिन वझे के वकील के द्वारा, तो उस पर जो है अनिल देशमुख ने परमबीर सिंह को लेकर एक बहुत ही बड़ा खुलासा किया। उनके द्वारा बोला गया कि जब परमबीर सिंह से मैंने और मेरे साथ तीन मंत्रियों और तीन और मंत्रियों ने मिलकर क्वेश्चन पूछा कि आखिरकार एंटीलिया जो विस्फोटक पदार्थ है वहाँ पर कैसे पहुँचे और क्या सचिन वझे ने इसके बारे में आप सब आपको बताया था, तो इस पर जो है परमबीर सिंह जो है वो पूरी तरह से थर थर कांपने लगे। ये बात अनिल देशमुख के द्वारा बोली गई है कि अनिल देशमुख ने जब परमबीर से क्वेश्चन पूछा है तो परमबीर सिंह जो है वो पूरी तरह से कांपने लगे थे वहाँ पर, और जब उनसे जोर देकर इस पर क्वेश्चन पूछा गया तो उन्होंने बोला कि मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता, सचिन वझे ने मुझे जो है इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया था। ये स्टेटमेंट दिया गया है अनिल देशमुख के द्वारा। अब देखते हैं कि क्या परमबीर सिंह के द्वारा इसका कभी कोई रिप्लाई दिया जाता है या नहीं, क्योंकि जैसा कि अनिल देशमुख बोल रहे हैं परमबीर सिंह जो है वो पूरी तरह से डर गए थे और डर की वजह से वो जो है अनिल देशमुख और वहाँ पर जो मंत्री वहाँ पर खड़े थे उनके सामने ये जो है पूरी तरह से कांपने लगे थे। ये अपडेट दी गई है अनिल देशमुख के द्वारा। तो कहीं ना कहीं से ये काफ़ी बड़ी बात है क्योंकि अब जो है परमबीर सिंह के ऊपर भी सवाल उठाए जा रहे हैं और सोशल मीडिया पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि आखिरकार जब परमबीर सिंह ने कुछ किया नहीं था तो आखिरकार उनको किस बात का डर लगा जिसकी वजह से वो अनिल देशमुख के सामने कांपने लगे थे। इस तरह के क्वेश्चन जो है लगातार सोशल मीडिया पे उठाए जा रहे हैं। By the way Anil Deshmukh ने जो स्टेटमेंट दिया है अब इसमें कितना परसेंट सच्चाई है वो जब परमबीर सिंह के द्वारा इसका कोई रिप्लाई दिया जाएगा उसके बाद ही पता चलेगा। लेकिन अभी जो है चंडीवाल कमेटी के सामने अनिल देशमुख ने यही स्टेटमेंट जो है दोहराया है कि अनिल देशमुख के सामने परमबीर सिंह जो है उस टाइम कांपने लगे थे। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।